नमस्कार, आप देख रहे हैं R9 TV. मैं हूं आपके साथ श्वेता भट्टाचार्य। खबर इस वक्त अखिलेश यादव के रामपुर दौरे से जुड़ी हुई। जी हां, अखिलेश यादव का रामपुर दौरा जो है वो रद्द कर दिया गया है। परमिशन नहीं मिली रामपुर दौरे की, जिसके बाद ये दौरा अखिलेश यादव ने रद्द किया है। धरने की परमिशन नहीं मिलने पर दौरा रद्द हुआ है, कहना है अखिलेश यादव का। मुहर्रम और गणेश विसर्जन को लेकर धारा 144 जो है वो रामपुर में लागू है, जिस वजह से परमिशन नहीं मिली है और ये दौरा जो है अखिलेश यादव का वो रद्द हुआ है। आजम के समर्थन में रामपुर जाने वाले थे अखिलेश यादव, लेकिन अब वो रामपुर नहीं जा पाएंगे। प्रशासन ने व्यवस्था न होने की वजह बताई, ये कहना है अखिलेश यादव का। सुरक्षा की जिम्मेदारी प्रशासन की है, लेकिन प्रशासन जो है परमिशन नहीं दे रहा है, ये अखिलेश यादव का कहना है। प्रशासन जानबूझकर माहौल बनाने की कोशिश कर रहा है, तो माहौल बना रहा है प्रशासन। सीधे तौर पर यहां प्रशासन पर उंगली उठाई है अखिलेश यादव ने, क्योंकि उन्हें अपना दौरा रद्द करना पड़ा है परमिशन नहीं मिलने की वजह से। अखिलेश यादव ने योगी सरकार पर भी निशाना साधा है। सरकार के दबाव में है प्रशासन, इस वजह से उन्हें परमिशन नहीं दी गई। तो यहां सीधे तौर पर योगी सरकार पर निशाना साधते देखे गए हैं अखिलेश यादव। जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, दौरा रद्द होने के बाद जब वो जानकारी दे रहे थे, तो उन्होंने योगी सरकार पर भी निशाना साधा। रामपुर की सच्चाई छिपाई जा रही है, अखिलेश यादव का कहना है। मुझे रामपुर जाने से रोका गया है, प्रशासन झूठे केस दर्ज कर रहा है, आजम पर सबसे ज्यादा केस दर्ज हैं। तो रामपुर दौरा रद्द करने के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कर अखिलेश यादव ने किस तरह से योगी सरकार पर उंगली उठाई है और कहा है कि प्रशासन की तरफ से परमिशन नहीं दी गई। वजह बताई गई है कि रामपुर में धारा 144 लागू है, मुहर्रम का मौका है, कल मुहर्रम होगा और गणेश विसर्जन इस वक्त चल रहा है, तो इसलिए परमिशन नहीं दिया गया है। लेकिन प्रशासन दबाव में है। एक तरफ अखिलेश यादव ये भी कह रहे हैं 13-14 सितंबर को प्रशासन को आवेदन देंगे और कार्यक्रम अगली कब करने वाले हैं रामपुर में ये भी बताने वाले हैं, ये भी कहा है अखिलेश यादव ने। और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए R9 TV.